हेलो इन्वेस्टर्स INVESTMENT के बाजार चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के अंदर हम BHEL के शेयर को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि शेयर अभी तीन सौ दो रुपये के आंकड़े पर ट्रेड कर रहा है, लेकिन काफ़ी सारे हमारे भाई लोग यहाँ पर 320, 325, 330 के आंकड़ों पर लेते लेकर बैठे हैं स्टॉक को। तो क्या करना चाहिए अभी शेयर के अंदर, क्योंकि दोस्तों अभी 9 तारीख के दिन कंपनी का एक्स डिविडेंड भी ये ट्रेड करता हुआ देखने को मिला। एंड अगर आप बात करेंगे गिरावट की, तो जैसे आप कह सकते हैं जो ग्लोबल मार्केट्स गिरे थे, ये शेयर में भी काफ़ी बड़ी गिरावट अपने को आती हुई देखने को मिली थी। I think दो सौ अस्सी रुपये तक का आंकड़ा शेयर ने छुआ था। पूरी डिटेल में चर्चा करेंगे, चार्ट्स पर भी चलेंगे, स्टॉक के रेजिस्टेंस भी देखेंगे, कोई खबर निकल कर आई है उस पर भी बात करेंगे। सारी जानकारी आपको इस एक ही वीडियो में मिलेगी, तो बिना किसी देरी के वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं डिस्क्लेमर के साथ। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए, अपने एडवाइजर की सलाह लेकर ही किसी भी शेयर में खरीदारी या बिकवाली करें। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। शुरुआत करते हैं BHEL की block deal के साथ। तो दोस्तों जब फ्राइडे के दिन बारह बजकर पचास मिनट पर आप देख सकते हैं इतनी तीन लाख चौंतीस हज़ार आठ सौ अट्ठासी शेयर की यहाँ पर block deal होती हुई देखने को मिली थी, almost ten point one four crore rupees की, लगभग बारह बज के पचास मिनट पर तो ये block deal अपडेट यहाँ पर रहता हुआ देखने को मिल रहा है। बाकी बाजार की बात करेंगे तो जितनी बाजार ने गिरावट करी थी, डेफिनेटली बाजार धीरे धीरे उस गिरावट को सोखता हुआ देखने को मिल रहा है। ढाई सौ अंकों की तेजी निफ्टी के अंदर आती हुई देखने को मिली, लेकिन मिड कैप निफ्टी भी पीछे नहीं हट रहा है। लगातार मिड कैप निफ्टी अपने को रिकवरी करता हुआ देखने को मिल रहा है और आज भी निफ्ट मिड कैप निफ्टी यानी फ्राइडे के सत्र की यहाँ पर बात हो रही है, फ्राइडे के सत्र में भी मिड कैप निफ्टी ने पाँच सौ अंकों की तेजी दिखाई है। तो एक अच्छी बात है, अच्छा इंडिकेशन है कि बाजार अब रीबाउंड आपको करते हुए देखने को मिल रहे हैं। रही बात BHEL की, तो BHEL में 12.8 मिलियन की वॉल्यूम यहाँ पर आती हुई देखने को मिली थी। एंड वॉल्यूम अगर आप देखेंगे तो कंसिस्टेंटली इसमें 10 मिलियन से ऊपर आ रही है, कभी 20 मिलियन, कभी 25 मिलियन, कभी 10 मिलियन, कभी 12 मिलियन, कभी 15 मिलियन, इस हिसाब से इसमें वॉल्यूम आ रही है, जो कि ठीक इंडिकेशन है। बाकी यहाँ पर अगर आप बात करेंगे दोस्तों स्टॉक के ऑल टाइम हाई की, तो तीन सौ नब्बे रुपये का शेयर का ऑल टाइम हाई है और अभी शेयर ट्रेड कर रहा है तीन सौ दो रुपये पर। तो डेफिनेटली ऑल टाइम हाई यहाँ से थर्टी परसेंट दूर है। और I think so अगर कंपनी आप कह सकते हैं अच्छे फंडामेंटल्स के साथ ग्रो करेगी, अच्छी ऑर्डर बुक कंपनी की रहेगी, ऑर्डर बुक तो कंपनी का काफ़ी बढ़िया है, बट अगर कंपनी अच्छे से एग्जीक्यूशन करेगी, जैसे इस क्वार्टर में कंपनी ने लॉस जनरेट किया है, अगले क्वार्टर में अगर कंपनी डेफिनेटली प्रॉफिटेबल होती है एंड I think so इस हिसाब से कंपनी एग्जीक्यूशन अच्छा करती है, तो ज़रूर दोस्तों तीन सौ नब्बे का आंकड़ा भी कम पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। क्योंकि आपने देखा होगा इसके रिलेटेड कंपनीज जो है वो बहुत अच्छा कामकाज करती हुई देखने को मिली है। इंजीनियरिंग इंडिया और ऐसी कंपनीज जो है मल्टी बैगर मल्टीफोल्ड रिटर्न्स उसने कमा कर दिए, BHEL ने उतने रिटर्न्स कमा कर जरूर नहीं दिए। बाकी यहाँ पर अब उन लोगों का सवाल है जिन लोगों ने तीन सौ तीन, तीन सौ पैंतीस के लेवल पर बाय किया, आगे उनके भी जवाब यहाँ पर मिलते हुए देखने को मिलेंगे। लेकिन उससे पहले एफ एन ओ डेटा की बात करें तो एफ एन ओ डेटा बता रहा है कि स्टॉक में लॉन्ग बिल्डअप आपको होता हुआ देखने को मिला है, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि आपने देखा स्टॉक के अंदर अभी एक्स डिविडेंड ट्रेड किया तो काफ़ी सारे इन्वेस्टर जो होते हैं वो आप कह सकते हैं डिविडेंड के लिए शेयर बाय करते हुए देखने को मिलते हैं, इसलिए यहाँ पर लॉन्ग बिल्डअप आपको होता हुआ देखने को मिला है, जिसके चलते भी अपने को दो परसेंट की तेजी यहाँ पर नौ अगस्त के सेशन में बनती हुई देखने को मिली है। बाकी यहाँ पर अगर बात करेंगे सेंटिमेंट्स की तो आप देख सकते हैं भले स्टॉक का ट्रेंड अभी न्यूट्रल साइड पर है, लेकिन सेंटिमेंट्स यहाँ पर 100% बुलिश है, जो कि एक अच्छी इंडिकेशन है, क्योंकि जिस हिसाब से स्टॉक ने गिरावट करनी थी अब गिरावट हो चुकी है। अब हायर साइड पर कुछ रेजिस्टेंस है जो कि आप देख सकते हैं, और जिन लोगों ने खरीदारी करी है ऊपर वो भी देख लीजिए। तो अभी अगर आप फ्रेश बाइंग करते हैं तो एक बार अगर 305 306 के ऊपर ये कल के दिन यानी मंडे के दिन निकलता है तो चांसेस आर वेरी हाई कि तीन सौ दस रुपये का अटैम्प्ट भी डायरेक्टली करता हुआ देखने को मिल जाए। तो बहुत अच्छे अभी चार्ट पैटर्न यहाँ पर बन रहे हैं और स्ट्रॉन्ग अप मूवमेंट की अब यहाँ पर आप कह सकते हैं उम्मीद लगाई जा रही है bhel के शेयर में। कुछ जिस हिसाब से स्टॉक ने फॉल दिया था, अब एक आप कह सकते हैं वी शेप के रिकवरी पैटर्न जो है यहाँ पर bhel में बनता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड आई थिंक सो जो इंपॉर्टेंट लेवल है यहाँ पर कल के दिन के लिए वो 306 का, अगर 306 का लेवल स्टॉक ने तोड़ा तो आई थिंक सो तीन सौ दस रुपये तक के लक्ष्य इंट्राडे में अपने को मंडे के सत्र में यानी 12 अगस्त के सत्र में बनते हुए देखने को मिल सकते हैं। स्टॉप लॉस की बात करें तो अगर आप इंट्राडे ट्रेडर तो स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस यहाँ पर आपको 295 का लेना होगा। जी हाँ, तो ऊपर भी और नीचे भी रिस्क यहाँ पर सेम आपका रहता हुआ देखने को मिलेगा और ये स्ट्रैटेजी अगर आप अपनाएंगे तो आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइज होता हुआ देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर अब अगर स्टॉक के अपन इंट्राडे के चार्ट्स की बात करेंगे तो दोस्तों हम यहाँ पर bhel के चार्ट्स पर आ गए हैं और अभी आप चार्ट्स पर आप देखेंगे तो 200 डे मूविंग एवरेजेस के ऊपर आपको एक काउंटर ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। यहाँ मैंने इंडिकेटर लगा दिया था डेफिनेटली स्टॉक के अंदर। बाकी हमने जो आपको लेवल्स दिए हैं यहाँ पर दोस्तों, तो वो लेवल्स आप यहाँ पर नोट करके रख सकते हैं। कल के दिन यानी मंडे के दिन आपको दोस्तों 306 307 रुपये के ऊपर बाइंग करनी है और इंट्राडे में 312 रुपये तक के लक्ष्य यहाँ पर बनते हुए देखने को मिलेगा। अल्टीमेट जो हमारा इस मंथ का टारगेट रहेगा वो 325 का इस काउंटर में रहता हुआ देखने को मिलेगा। नीचे में स्टॉप लॉस की अगर बात करें तो लॉन्ग टर्म बेसिस वाले नीचे में टू एटी फाइव रुपीज़ का स्टॉप लॉस रख सकते हैं और हाईएस्ट साइड पर तीन सौ पच्चीस रुपये तक के लक्ष्य अपने को इस मंथ में इस काउंटर बनते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो इसलिए बढ़िया मोमेंटम की एक्सपेक्टेशन यहाँ पर bhel के अंदर करी गई है। एंड ओवरऑल अगर स्टॉक रेंज बाउंड भी रहता है तो वो भी डेफिनेटली स्टॉक के लिए बढ़िया होगा, क्योंकि रेंज बाउंड का जब भी BREAKOUT आता हुआ देखने को मिलता है वो काफ़ी अच्छा आता हुआ देखने को मिलता है। और इस हिसाब से अगर आप देखेंगे स्टॉक का आरएसआई भी वन मंथ बेसिस पर जो कि 47 के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो अच्छे जोन्स पर आरएसआई ट्रेड कर रहा है एंड ओवरऑल इंडिकेशन यहाँ पर अपसाइड की अपने को नजर आती हुई देखने को मिल रही है। तो होप्स आपको वीडियो पसंद आया होगा एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you in this video.